Hi friends, welcome back to my channel care Mansi. I hope मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे होंगे। ये जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये मंगलवार का वीडियो है, मतलब 26 सितंबर का। तो ये मॉर्निंग का टाइमिंग था, मतलब पूरा तो मॉर्निंग नहीं, 9 बजे के आसपास होगा। बेटी का छुट्टी था, प्रिपरेटरी हॉलीडे था उसका, जैसे कि उसका टर्म वन चल रहे हैं तो उस दिन उसका छुट्टी था। तो वो तो पढ़ाई कर रही थी बैठ कर, और बेटे को मैं स्कूल छोड़ के आ गई थी। आने के बाद मैंने घी चढ़ा दिया था निकालने के लिए, मतलब मलाई चढ़ा दिया था घी निकालने के लिए। और मैं आ गई थी बेडरूम में, और दोनों बेडरूम के बेडशीट्स मुझे चेंज करने थे, बच्चों वाले भी हमारे वाले भी, क्योंकि हो गया था कम से कम पाँच छः दिन और बहुत ही गंदा हो गया था। तो इसलिए फटाफट से मैंने आके, मुझे मेरे माइंड में ये था कि बेडशीट चेंज करो, थोड़े बहुत डस्टिंग कर लूँ लक्ष्मी आने से पहले, क्योंकि पूरा तो डस्टिंग नहीं करना था। जैसे कि जैसे जहाँ कांच वाच डेली डस्टिंग वाला एरिया तो ना, जहाँ कांच होते हैं, साइड टेबल, मिरर, ये सब जहाँ कांच डले होते हैं वो तो डेली होता है, टीवी, तो फटाफट से वही मेरे माइंड में था कि उसी को सिर्फ डस्टिंग कर लूँ। ये देखिए इस रूम का हो गया, फिर आ गई मैं बच्चों वाले रूम में, और बच्चों वाले रूम के जो बेडशीट है उसको चेंज करके पिलो कवर सब लगा दिया। फिर चली गई मैं आटा गूंदने, क्योंकि मुझे बनाना था रोटियां, क्योंकि आज मतलब उस दिन मैंने बनाया था पालक पनीर, तो साथ के रोटियां बच्चों को खानी थी, और दोनों बच्चे ही बोल रहे थे हमें रोटी खानी है आज, राइस नहीं खानी है। तो राइस मैंने रात के लिए रख दिया कि हस्बैंड आएंगे तो गर्मा गर्म राइस बनाएंगे और चारों खाएंगे। तो फटाफट से मैंने आटा गूंद लिया, और आटा गूंदने होने के बाद ये देखिए घी तो चढ़ा है, और मेरे पास पालक था, मैं पालक लेके आई थी, तो उसको अच्छी तरह से छांट के मैंने चार पांच बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया, क्योंकि उसमें ना जितनी बार भी धो वो बालू निकलते ही रहते हैं, तो मन भी तो नहीं भरता। कम से कम पाँच छः बार मैं मैंने उसको धोया होगा। फिर उसके बाद जैसे ही वो साफ़ पानी आना स्टार्ट हुआ, फिर उसको मैंने पानी दे के और थोड़ा सा हल्का सा नमक डाल के बॉयल होने के लिए रख दिया। और जब तक ये बॉयल होके उसको स्ट्रेन कर दूंगी, आ, मतलब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, फिर उसको प्यूरी बना के मुझे पालक पनीर बनाना है, क्योंकि मेरी बेटी को बहुत दिन हो गया पालक पनीर खाना था, मम्मा पालक पनीर बना दो, बट पालक आ ही नहीं रहा था मार्केट में, तो कैसे ही बनाऊँ। फिर उसको पालक जैसे हो गया उसको मैंने छान लिया, और फिर मैं चली गई बेटे को लेने। और मैं आजकल कार लेके जा रही हूँ, क्योंकि मैं सीख गई हूँ कार, तो स्कूल लेके बेटे को लेने के लिए और बेटी को लेने के लिए चली जाती हूँ, तो थोड़ा सा आदत भी हो जाएगी और मतलब और भी अच्छी तरह से मुझे आ जाएगा, क्योंकि हर चीज़ प्रैक्टिस मतलब होनी चाहिए हर चीज़ के लिए। अगर आप छोड़ दो कोई चीज़ें तो आपको वो अच्छी तरह से नहीं आएंगी। तो बेटा भी खुश हो जाता है मैं जब कार लेके जाती हूँ उसको लेने के लिए।
रुक रुक, बैग पकड़ो, रुक जा। सिनू चलो बैठो, जो चलो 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 लो बेटा।
आ गया स्कूल से? मजा आया? मुझे भी तेरे बिना घर पे बहुत मजा आया। अब क्या करेगा घर जाके?
मेरी
पिज्जा लेके जाएगा? अच्छा ठीक है, हम घर जाए बात करेंगे, ठीक है?
तो घर आने के बाद पहले तो बच्चों को ग्लूकोन डी दे दिया, उन बेटे का पैर हाथ धुला दिया, उसका ड्रेस चेंज कर लिया, उसको जैसे ग्लूकोन डी दे दिया, वो अपना बैठ के राइम्स देख रहा था, दीदी के साथ खेल रहा था। मैंने बोला था बेटी को थोड़ी देर उसके साथ खेल ले, फिर तो अपना पढ़ाई करना। और यहाँ देखिए मैं घी निकाल रही हूँ, मेरा घी ना ख़त्म हो गया था। और ये घी निकालने के बाद जिस ये जिससे सारा रहता है, इसको आप क्या बोलते हो, जो मतलब घी निकालने के बाद जो काला काला वो रहता है ना, थोड़ा सा जो मलाई जल जाता है वो रहता है, तो वो ना हम लोग चावल के साथ खाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इसीलिए मैंने भी थोड़ा सा रख दिया कि नहीं राइस के साथ थोड़ा सा ही खाऊंगी, ज़्यादा नहीं खाऊंगी, एकदम थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो पालक भी तो मैं ठंडा करने के लिए उसको ड्रेन मतलब रख के चली गई थी और सारा पानी उसका ड्रेन हो चुका था, तो उसको प्यूरी बना दिया। और ये देखिए पालक पनीर बनना बनाना मेरा स्टार्ट हो गया। और पहले कढ़ाई लिया, उसमें ऑयल डाला, थोड़ा सा जीरा, फिर उसके बाद प्याज कट करके डाल दिए। और जैसे ही वो थोड़ा सा मतलब प्याज का कलर चेंज होने को आए, उसमें थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके डाल दिया। फिर सारे सूखे मसाले मैंने ऐड कर दिए। सूखे मसाले में जैसे धनिया पाउडर, नमक, हल्दी और कश्मीरी मिर्च पाउडर, इतना ही। और जीरा पाउडर मैंने नहीं डाला था, सिर्फ धनिया पाउडर डाला था। अभी इसको अच्छी तरह से मैं भूनूंगी, जैसे कि वो टमाटर अच्छी तरह से मतलब पूरा सॉफ्ट हो जाए ना, पूरा घुल जाए, जैसे मसाला पूरा पक हो जाए, उस तरह से इसको अच्छी तरह से कुक करना है ढक के। तो ये देखिए मसाला जैसे ही हो गया, मैंने टमाटर को सॉरी मैंने पालक को प्यूरी बना के रख लिया था। अभी इसमें मैं पालक प्यूरी ऐड करूँगी और मैंने पनीर को भी कट करके साइड में रख दिया है। और थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड किया एकदम से, क्योंकि फिर बाद में मुझे पानी ऐड करना नहीं पड़ेगा। जो बर्तन में लगे थे ना, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने डाल दिया कि बाद में मुझे और पानी ऐड करना ना पड़े। वो अपने हिसाब से अंदाजे से डालना होता है, आपको कितना थिक चाहिए उसी हिसाब से। तो फटाफट से मैंने इसको मिक्स करना स्टार्ट किया। कम से कम पाँच मिनट तक मैंने इसको धीमी आंच में पालक का प्यूरी डालने के बाद इसको भुना था, क्योंकि अच्छी तरह से वो मसाले इसके साथ कुक हो जाएं। फिर उसके बाद मैंने पनीर ऐड किया, जो पनीर मैंने कट करके रखे थे, और मैं पनीर कच्चा पनीर ही डालती हूँ। और इसके बाद और इसको पाँच से सात मिनट तक ढक के पकाना है। और जब हो जाए ऊपर से हल्का सा गरम मसाला, that's it, palak paneer ready. और अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा पनीर हो तो आप ग्रेट करके भी डाल सकते हो, बट मैंने नहीं डाला था, मैंने सारा ऐसे ही डाल दिया था। और जब तक पनीर हो रहा है, फटाफट से रोटियां भी मेरी सिक गई। और बहुत ही यम्मी कॉम्बिनेशन है ना, किस किस का ये फेवरेट है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया तो, और भी अच्छा लगता है तो आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कौन सा चीज़ अच्छा लगता है और कौन सा चीज़ आपको पसंद नहीं है। तो देखिए रोटियां भी सिक गई और बच्चों को खाना दे दिया। फिर उसके बाद हम लोग चले जाएंगे सोने के लिए, थोड़ा सा रेस्ट लेंगे और फिर इवनिंग में पौधों को पानी देना, वो सारा काम स्टार्ट हो जाएगा। रात का डिनर का सब कुछ, शाम की पूजा सब कुछ स्टार्ट हो जाएगी। तो ये था मेरा सुबह का एक छोटा सा वीडियो। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, सुन my next video.